तुम्हें मैं किस तरह देखूं। दरीचा है धनक का और एक बादल के चिल्मन है और इस चिल्मन के पीछे छुपके बैठे कुछ सितारे हैं। सितारों की निगाहों में अजब सी एक उल्चन है वो हम को देखते हैं और फिर आपस में कहते हैं। ये मनजर आसमा का था यहां पर किस तरह पहुँचा। जमीजादों की किसमत में ये जन्नत किस तरह आई। सितारों की ये हैरानी समझ में आने वाली है कि ऐसा दिलनशी मनजर किसी ने कम ही देखा है। हमारे दर्मिया इस वक जो चाहत का मोसम है उसे लफसों में लिखें तो किताबें जगमगा उठें। जो सोचें इसके बारे में तो रुहें गुन गुना उठें। ये तुम हो मेरे पहलू में के खौब जिन्दगी ताबीर की सूरत में आया है। ये खिलते फूल सा चेहरा जो अपनी मुस्कुराहट से जहां में रोशनी कर दे। लहू में तासगी भर दे। बदन एक धेर रेशम का जो हाथों में नहीं रुपता। अनोखी सी कोई हुश्बू के आँखें बंध हो जाएं। सुखन की जगमगाहट से शगूफे फूट दे जाएं। छुपा काजल भरी आँखों में कोई रास गहरा है। बहुत नजदीक से देखें तो चीज़ें पहल जाती हैं। सो मेरे चार सू दो जील सी आँखों का पहरा है। तुम्हें मैं किस तरह देखों मैं तुम्हें किस तरह देखों।